खबरों की दुनिया से जुड़े रहने के लिए अभी सब्सक्राइब करें हमारा चैनल। अगर आप भी देना चाहते हैं कोई खबर या जानकारी तो इन नंबरों पर करें संपर्क।
सुप्रीम कोर्ट ने भू राजस्व के रिकॉर्ड में पुजारियों का नाम जोड़े जाने की याचिका पर सुनवाई करते हुए एक ऐतिहासिक फैसला सुनाया है। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में कहा है कि पुजारी एक किराएदार की तरह काम करता है, वह काश्तकार नहीं हो सकता। कोर्ट ने कहा है कि एक पुजारी किसी भी मंदिर की जमीन या संपत्ति का मालिक नहीं हो सकता, वह सिर्फ एक सेवक की तरह काम करता है। मंदिर की संपत्ति का मालिक उसका देवता ही होता है। जो भी पुजारी होगा वह मंदिर का प्रबंधन करेगा, उसकी देखभाल करेगा। कानून में देवता की मान्यता विधि सम्मत है, इसलिए मंदिर की संपत्ति देवता के ही नाम होगी। जस्टिस हेमंत गुप्ता व ए एस बोपन्ना की बेंच ने कहा कि पुजारी के पास मंदिर या मंदिर की संपत्ति केवल प्रबंधन के लिए ही होती है, वह सिर्फ देवता की जगह उस मंदिर में काम करता है। सुप्रीम कोर्ट ने इसके साथ ही भू राजस्व के रिकॉर्ड में पुजारियों के नाम हटाने के भी आदेश दिए हैं। कोर्ट ने कहा है कि पुजारी सिर्फ मंदिर की जमीन या मंदिर की देखभाल करता है, वह सिर्फ एक किराएदार जैसा है। मध्य प्रदेश के उन्नीस सौ उनसठ के सर्कुलर को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई थी। इसी मसले पर सुनवाई करते हुए कोर्ट ने सर्कुलर को बरकरार रखा है। इस सर्कुलर में पुजारियों के नाम भू राजस्व के रिकॉर्ड से हटाने के आदेश दिए गए थे, जिससे मंदिर की संपत्ति को अवैध रूप से न बेचा जा सके। Bureau report, AB news.